So good morning everyone, welcome to Study Glows, welcome to the daily newspaper analysis of 6th of March 2021. तो गाइज आज है तारीख 6 मार्च 2021। अलग अलग न्यूज़पेपर से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करेंगे हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। इस वीडियो को आप लोग डेली करंट अफेयर का वीडियो भी बोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर हम लोग इंपॉर्टेंट current affairs का डिस्कशन करते हैं डेली बेसिस पर। So let's get start with a beautiful quote. तो हमेशा की तरह हम लोग कुछ नया सीख कर अपने दिन की शुरुआत करेंगे। देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, don't give up, the beginning is always the hardest. देखो यार, हमेशा जब भी हम कुछ नया शुरुआत करते हैं तो उसके अंदर बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं और हमें करना क्या चाहिए, जो हमने शुरुआत किया है उसको कंटिन्यू रखना चाहिए, लेकिन हम वही चीज़ नहीं करते। परेशानियाँ आई, पीछे हट गए हम लोग, तो वही नहीं करना है हम लोगों को, वहाँ से हार नहीं माननी है। देखो यार, मैं अपना एक एग्जांपल बताऊँ, एक मेरा रियल एग्जांपल मैं बताता हूँ। जब मैंने स्टार्ट करा था न्यूज़पेपर पढ़ना तो यार मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आता था, सच में मन करता था छोड़ देते हैं यार, क्या फ़ायदा है। और यहाँ पे काफ़ी टाइम तक मैंने टारगेट बनाया कि मैं एक से दो महीने पहले कवर करूँगा, एक से दो महीने तो मैं फोकस करके कवर करने ही वाला हूँ, अपनी मेहनत लगा दूंगा पूरी। एक से दो महीने के बाद अगर मेरी पूरी मेहनत लगाने के बाद भी मुझे नहीं समझ में आता है तो तो मैं छोड़ दूंगा। तो मैंने यहाँ पर डिसाइड किया था दो महीने तक मैं पढ़ूंगा, तो दो महीने तक मैंने काफ़ी अच्छे से पढ़ा। जो चीज़ें नहीं समझ में आती थी वो मैंने गूगल पे सर्च करी, फिर उसके बाद समझने की कोशिश करी। तो आज के टाइम पर ऐसा हो गया है, हेडिंग देख के समझ जाते हैं कि यार आर्टिकल के अंदर क्या बोला गया है। तो जो शुरुआत है, शुरुआत मैं यहाँ पर यही बताना चाहता हूँ, वो हमेशा बहुत कठिन होती है, तो उससे नहीं हारना है, उससे लड़ते रहना है। जो आपने शुरुआत करी है उसको अपने मुकाम तक ज़रूर पहुँचाना है। सो, आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखेंगे आज के क्या-क्या आर्टिकल्स हैं जिनका डिस्कशन करना है हम लोगों को। सबसे पहले बात करेंगे कुछ शॉर्ट आर्टिकल्स की। तो आप देख पाओगे यहाँ पे हम बात करने वाले हैं नेगेव लाइट मशीन गन, किससे हम लोग ये मशीन गन ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं, कितनी डील करी है हमने। उसके बाद नेक्स्ट बात करने वाला है हिमालयन सीरो के बारे में, ये कौन सा जानवर है, इसका अपीयरेंस क्या है, कहाँ पर ये देखने को मिलता है। उसके बाद बात करेंगे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, दो तीन दिन से काफ़ी न्यूज़ के अंदर है, ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स। तो यहाँ पे बात करने वाले हैं हम लोग कौन सा शहर है भारत के अंदर जहाँ पर रहना सबसे ज़्यादा आसान है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कुछ आर्टिकल्स इन डिटेल, जो कि डिटेल में होंगे काफ़ी ज़्यादा। ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहला जो कि अभी तक कहीं पर भी अच्छे से कवर नहीं करा गया है, तो मैं यहाँ पर इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। ओडिशा के अंदर आग लगी है, तो वहाँ पे हम बात करेंगे कहाँ पर सिमिलिपाल बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। तो डिटेल में बताने वाला हूँ बायोस्फीयर की रिजर्व की, इसकी लोकेशन दिखाने वाला हूँ, क्या-क्या इंपॉर्टेंस है, क्या-क्या यहाँ पर मिलता है। बेसिकली यहाँ पे आग लगी है तो हम लोग कैसे, कहीं भी अगर फॉरेस्ट में आग लगती है तो हम कैसे उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे आग से बचा सकते हैं, क्या-क्या मेजर्स अपना सकते हैं, ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। फिर उसके बाद सेकंड आर्टिकल में बात करेंगे हम लोग इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस के बारे में, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है दोनों, तो हम लोग डिस्कस करेंगे थोड़ा सा डिटेल के अंदर। फिर राइट टू एजुकेशन के बारे में जानेंगे, न्यूज़ के अंदर क्यों है मैं भी आप लोगों को आगे बताऊंगा। दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला है, सेंट्रल गवर्नमेंट से कि स्टेप उठाया जाए राइट टू एजुकेशन को लेकर, ठीक है। तो मैं अभी आपको बताऊंगा ये न्यूज़ के अंदर है क्यों बेसिकली। तो तीनों ही आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग इस आर्टिकल को देखेंगे, पूरा पूरा हम लोग पॉलिटी का कवरिंग यहाँ पे करने वाले हैं। सो, आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हम लोग एक क्वेश्चन को कवर करेंगे जिसका उत्तर सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। यहाँ पे क्वेश्चन है, India has signed an agreement with which country to supply BrahMos missile and other defence equipment. India ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, वो कौन सी कंट्री के साथ साइन किया है, हम लोग किस कंट्री को ब्रह्मोस मिसाइल की सप्लाई करने वाले हैं। ऑप्शन आपके सामने दिख रहे हैं, क्या है, नेपाल, चाइना, रशिया या फिलीपींस। करेक्ट आंसर आप लोगों को, सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। जिसको नहीं मालूम है एक बार जाकर अच्छे से सर्च कर ले, फिर उसके बाद जो है अपने ओपिनियन बिल्डअप कर ले, फिर उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करें, जिससे कि क्या होगा उसको भी क्लियर होगा और कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलेगा। सो, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल। बात करी गई है नेगेव लाइट मशीन गन्स के बारे में। तो ये लाइट मशीन गन कौन सी होती है आप लोग देख पाओगे, ये पिक्चर के अंदर दिख रहा होगा आपको। देखो यहाँ पर थोड़ा सा क्लियर आपको हो सकता है ना दिखे, वैसे दिख जाना चाहिए। और तो अगर आपको थोड़ा सा और डिटेल में देखना है, इसकी डिटेलिंग देखनी है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link दे रखा है study glows का, वहाँ से आप जाकर इस pdf को डाउनलोड कर सकते हो। ओके, चलो यहाँ पे बात करते हैं हम लोग इस गन के बारे में। तो जो हमारी आर्मी है वो जल्दी ये गन का इस्तेमाल करेगी और ये हम लोग 6000 गन ले रहे हैं पहले तो हम लोग, और ये किससे ले रहे हैं, इसराइल से ले रहे हैं। किसके लिए ले रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है हम अपने जवानों के लिए ले रहे हैं जो कि बॉर्डर पर तैनात है, ठीक है। तो अगर हम बात करें थोड़ा सा डिटेल में इसके बारे में, तो हमने इसराइल के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया है। इसराइल की एक इंडस्ट्री है, वेपन इंडस्ट्री, कौन सी, इजरायली वेपन इंडस्ट्री, इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करा गया है और कॉन्ट्रैक्ट में हमने ऑर्डर करे हैं 16,497 गन्स। इतनी गन्स में से इतनी गन्स में से जो है 6000 गन तो हम लोग अभी रिसीव कर लेंगे और उसके बाद जो बाकी बची कुची गन्स होंगी वो हम मार्च 2022 तक धीरे धीरे रिसीव करते रहेंगे। अब अगर हम बात करें, ये गन का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है पूरी दुनिया में, जो है काफ़ी लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी बेटर गन है। अगर हम बात करें लीथेलिटी बढ़ जाती है इससे, यानी कि डैमेज काफ़ी कुछ कर सकती है ये गन, तो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है हमारे सोल्जर्स के पास भी ये होनी चाहिए। ओके, तो न्यूज़ के अंदर है, इसके बारे में याद रखना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। सेकेंड आर्टिकल बात करता है हिमालयन सीरो के बारे में। ये जानवर कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, आप लोग अच्छे से पिक्चर को देख लो, फिर हम थोड़ा सा डिटेलिंग पढ़ेंगे इसकी। तो जो ये हिमालयन सीरो है इसको कहाँ देखा गया है, मानस टाइगर रिजर्व आसाम के अंदर इसको देखा गया है। अब ये मानस टाइगर रिजर्व कहाँ पर आप देख पाओगे, जो ये नेशनल पार्क है ये भूटान के बॉर्डर के पास है। मैं आपको थोड़ा सा मैप में दिखाता हूँ, ये देखो आप, अब यहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। तो यार यहाँ पे ये देखो, ये है हमारा भारत का मैप, यहाँ पे जो ये वाला एरिया है यह है आसाम वाला। अब ये देखो आसाम का मैप थोड़ा सा जूम करके यहाँ पे दिया गया है, मैंने बहुत ही क्लियर ये वाला मैप ले रखा है, तो आप आई होप आप लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए। तो ये है आसाम का मैप। आसाम के मैप में अंदर आप लोग देख पाओगे ये है मानस नेशनल पार्क और इसके इधर देखोगे भूटान। तो ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल सही बात लिखी गई है, भूटान और आसाम के जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वहीं के उसके पास ही मानस नेशनल पार्क है। तो इसी जगह पर ये हिमालयन सीरो देखने को मिला है। अब हिमालयन सीरो के बारे में पढ़ लेते हैं, न्यूज़ के अंदर है तो ये एक सब स्पीशी है कहाँ की, मेनलैंड सीरो की। हम बात करें ये हिमालयाज़ में देखने को ज़्यादातर मिलती है और इसका कॉमन नेम क्या है। देखो अगर कोई भी आप स्पीशी पढ़ते हो, कोई भी जानवर पढ़ते हो तो दो तीन चीज़ें उसके बारे में ज़रूर पढ़ा करो। कॉमन नेम क्या है उसका, साइंटिफिक नेम क्या है उसका, लोकल नेम क्या है और जो है वो कैसा दिखता है, ये दो तीन चीज़ें कहाँ मिलता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। जो इसका नाम है वो है हिमालयन सीरो, साइंटिफिक नेम है इसका कैप्रिकॉर्निस सुमात्रेंसी थार, लोकल नेम है जिंगल येमू। और अगर हम बात करें कैसा दिखता है, इसका अपीयरेंस है गोट की तरह, एक बकरे की तरह, साथ ही साथ गोट के साथ साथ डंकी की तरह भी यहाँ पे ये दिखाई देता है। पहले तो ऑल ओवर द बॉडी यहाँ पे बताई गई है कि गोट की तरह नज़र आती है और जो इसके कान हैं वो हैं डोंकी की तरह। कलरफुल है, आप देख पाओगे इसके हेयर ही हैं जो आप कह सकते हो नीचे रेड कलर के हेयर हैं, ऊपर ब्लैक कलर के हेयर हैं, तो वही अपीयरेंस यहाँ पर बताया गया है पूरी तरह से। बहुत बड़े बड़े पैर हैं। उसके बाद अब बात करते हैं यहाँ पर आईयूसीएन स्टेटस के बारे में, ये इसका क्या स्टेटस है। देखो आईयूसीएन के बारे में पढ़ना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। देखो क्या होता है आईयूसीएन, मैं भी आप लोगों को आगे बताता हूँ। देखो आईयूसीएन की फुल फॉर्म होती है International Union for Conservation of Nature. अब ये अपनी एक लिस्ट बना के चलता है, ये लोग देखते हैं कि कौन सा जानवर खतरे में है तो उसी हिसाब से ये लिस्ट के अंदर डालता है। तो हमने अभी देखा जो हिमालयन सीरो है ये कहाँ पे है, ये नियर थ्रेटेंड वाली लिस्ट के अंदर है, मतलब कि खतरे के आसपास है ये जानवर, ये जानवर कभी भी ख़त्म हो सकता है, तो खतरे के आसपास है ये, नियर थ्रेटेंड है। तो नियर थ्रेटेंड वाली लिस्ट अलग से बना रखी है आईयूसीएन ने। आईयूसीएन ने आप देखोगे ये ढेर सारी लिस्ट बना रखी है, एक कॉलेप्स की, क्रिटिकल एंडेंजर्ड यानी खतरे में है जानवर, और कॉलेप्स मतलब वो जानवर ख़त्म ही हो चुका है उसकी प्रजातियाँ। उसके बाद एंडेंजर्ड खतरे में है, वल्नरेबल, नियर थ्रेटेंड। तो अभी हिमालयन सीरो कहाँ पर है, नियर एंड नियर थ्रेटेंड की लिस्ट के अंदर है, ठीक है। उसके बाद लीस्ट कंसर्न, डेटा डेफिशिएंट, ये आप देख पाओगे ये सारी लिस्ट मेंटेन करके चलता है कौन, आईयूसीएन। आईयूसीएन की एक बार और फुल फॉर्म बता देता हूँ मैं, International Union for Conservation of Nature. चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे थर्ड आर्टिकल है, आर्टिकल इन शॉर्ट का बात करी गई है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 के बारे में। साल 2020 की रिपोर्ट जारी कर दी गई है और ये अभी दो तीन दिन पहले रिपोर्ट आई है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स की। इसमें क्या देखा जाता है, कि भाई भारत में कौन सा शहर है ऐसा जहाँ पर आप ईजिली रह सकते हो, तो उसको लिए यहाँ पर ये रिपोर्ट को लेकर आया गया। कौन लेकर आया है? Ministry of housing and urban affair ने अनाउंस किया है ये ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020। बेंगलुरु है, यानी बैंगलोर है बिल्कुल टॉप के ऊपर, इस पर आप वहाँ पर रह सकते हो। अब इसमें हम लोग बात करेंगे कैसे ये सारी चीज़ें चेक करी जाती हैं। तो जो ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स है, इसका मेन मकसद है लोगों को ही सिटी, आप कह सकते हो वहाँ पे कौन आ, कोई कौन सा शहर ऐसा है जहाँ पर लोग बहुत ईजिली रह रहे हैं, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ काफ़ी बढ़िया है, इकोनॉमिक एबिलिटी है वहाँ पे लोगों के पास। अगर हम बात करें तो कैसे ये सर्वे करा जाता है, लोगों से पूछा जाता है। यहाँ पर आप देखोगे सिटीज़न का परसेप्शन सर्वे करा जाता है, यानी सिटीज़न का पॉइंट ऑफ व्यू लिया जाता है कि वो लोग कैसा यहाँ पे रहकर कैसा फील कर रहे हैं, उन लोगों के पास कैसा कोई बर्डन तो नहीं आ रहा है सिटी को लेकर, कैसा वहाँ का गवर्निंग एरिया है, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। फिर उसके बाद ये सर्वे लाया जाता है। तो इस इंडेक्स के अंदर जो है ये टॉप पर आया है कौन? बेंगलुरु। अब ये इंडेक्स दो भाग में बटा हुआ है। एक एक तो पहली बात जिसमें जो भी शहर ऐसा है जहाँ पर 10 मिलियन से ज़्यादा लोग हैं, यानी कि सॉरी 1 मिलियन से ज़्यादा लोग हैं, ठीक है, मैंने 10 मिलियन बोल दिया, 1 मिलियन से ज़्यादा लोग हैं मतलब 10 लाख से ज़्यादा लोग हैं, ठीक है। और दूसरी तरफ यहाँ पे बात कर रखा है 10 लाख से कम लोग हैं, यानी less than less than one million लोग हैं। तो ये दो शहर दो कैटेगरी के अंदर बांट रखा है। तो जो वन मिलियन से वन मिलियन से प्लस वाले लोग हैं जहाँ पर, उसमें बेंगलुरु को टॉप पर रखा गया, यानी बेंगलुरु में सबसे ज़्यादा लोग ईजिली तरीके से रह सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें लेस देन वन मिलियन, ऐसा कौन सा शहर है जहाँ पे दस लाख से लोग कम रहते हैं, उसमें जो टॉप पे है वो है शिमला। तो आप देख पाओगे बेंगलुरु को टॉप पे रख रखा है जहाँ पर मिलियन प्लस कैटेगरी के अंदर, शिमला को टॉप पर रख रखा है लेस देन मिलियन कैटेगरी के अंदर। तो आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा। नाउ आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा अब हम लोग देखेंगे आर्टिकल्स इन डिटेल को कि कौन कौन से आर्टिकल हैं जो डिटेल में डिस्कस करने हैं। ये हमने पहले देख ही लिया। अब यहाँ पे बात करेंगे हम लोग सिमिलिपल बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। द हिंदू का आर्टिकल है, मैसिव फायर देखने को मिली, काफ़ी तगड़ी आग लग गई थी यहाँ पर सिमिलिपल बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर। तो इसको हम थोड़ा सा डिटेल के अंदर देखने वाले हैं। तो एक बहुत बड़ी आग लगी है इस रिजर्व में जो कि ओडिशा के अंदर है, लेकिन इस आग को कंट्रोल कर लिया गया है और इसमें ज़्यादा आप कह सकते हो डैमेज नहीं हुआ है। अब हम बात करेंगे ये सिमिलिपल बायोस बायोस्फीयर रिजर्व है कहाँ पर, ओडिशा के अंदर है। तो ये हमारे भारत का मैप हो गया। ओडिशा कहाँ पर है, वो ये वाला एरिया है ओडिशा, ठीक है। इसके अंदर आप लोग ये वाला डॉट जो देखोगे ये है Similipal biosphere reserve. I hope आप लोगों को लोकेशन जो है क्लियर हो गई होगी। नाउ कुछ की पॉइंट्स देखेंगे। दो ये सिमिलिपल नाम है, ये इसका नाम कहाँ से आया है, ये नाम लिया गया है सिमुल से। सिमुल का मतलब होता है सिल्क कॉटन का पेड़, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें, ये इसको आप कह सकते हो फॉर्मली डेजिग्नेशन दिया गया है, मतलब एक दर्जा दिया गया है, जो ये रिजर्व है इसको एक दर्जा दिया है, दर्जा दिया गया है टाइगर रिजर्व का, कब, 1956 में। और इसको टाइगर प्रोजेक्ट के अंडर में हम लोग लेकर आ गए थे 1973 के अंदर में, ठीक है। तो उसके बाद अगर हम बात करें इसको एक बायोस्फीयर रिजर्व कब डिक्लेयर करा गया, जून के अंदर 1994, जून 1994 में इसको बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर करा गया है। तो हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व कब डिक्लेयर करते हैं? जब हमें ज़रूरत होती है कि कोई सा पर्टिकुलर एरिया है, वहाँ के जो जानवर हैं, वहाँ का जो प्लांट एंड स्पीशीज़ हैं, उन सभी को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, उन सभी को सुरक्षित करने की ज़रूरत है, तो उस पर्टिकुलर एरिया को हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर देते हैं। तो ये भी हमारी गवर्नमेंट ने यहाँ पे इसको डिक्लेयर कर दिया था। अगर हम बात करें, ये पार्ट बन चुका था सबसे बड़ी, आप कह सकते हो ऑर्गेनाइजेशन का, वो है UNESCO. UNESCO world network of biosphere reserve, ये 2009 से जो ये सिमिलिपल बायोस्फीयर रिजर्व है ये इसका पार्ट है। अब यहाँ पर इसका पार्ट हो गया तो मतलब पूरे दुनिया के अंदर इसको एक बहुत बड़ा दर्जा दिया जाता है। ओके, उसी के साथ साथ इसका पार्ट होने के साथ साथ यहाँ पे एक पार्ट है ये सिमिलिपल, कुलदिहा, हदगढ़ और एलिफेंट रिजर्व का। ठीक है, ये एक एलिफेंट रिजर्व है, कहाँ पर? मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में। और अगर हम बात करें तो ये बेसिकली कहाँ पे लोकेटेड है सिमिलिपल बायोस्फीयर रिजर्व? ये भी मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। ओडिशा के अंदर एक मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर ये लोकेटेड है। ओके, लोकेशन मैंने अभी आप लोगों को बता ही दिया, ये देखोगे आप लोग, ये लोकेशन हमने अभी देखी ली है कहाँ पर है, कवरेज है कितना कितना एरिया है इसका, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता। उसके बाद आगे बात करेंगे क्या वेजिटेशन है वहाँ पे, क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, क्या ऐसी वहाँ पे वनस्पति है। तो बहुत सारे आपको फूलों के प्रजाति मिलेंगे, लगभग एक हज़ार छिहत्तर, one hundred seventy six flowering species हैं वहाँ पर। ऑर्चिड के भी ढेर सारे स्पीशीज़ मिलेंगे, ऑर्चिड भी एक प्लांट होता है, उसके ऊपर एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स फ्लावर निकल कर आता है। ठीक है, तो ये सारे स्पीशीज़ हैं जो कि इस वेजिटेशन के अंदर मिलते हैं। उसके बाद अगर हम ट्राइब्स की बारे में बात करें, वहाँ पे कौन सी जनजातियाँ रहती हैं, तो दो ट्राइब बेसिकली नाम दिया गया है यहाँ पे, एरेंगा खारियास और मांकिर दियास, ये दो नाम हैं। तो आप लोग यहाँ पर इन दोनों नाम को याद रख सकते हो क्योंकि क्वेश्चन आपसे कहीं से भी बन सकता है। मैं पर्टिकुलरली वो जो एरिया है उसकी हिस्ट्री हिस्ट्री सब आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ, कौन रहता है, कौन कौन से ट्राइब्स वहाँ पर देखने को मिलते हैं। बेसिकली जो ये ट्राइब है वो कैसे रहते हैं, वहाँ पे वो ट्रेडिशनल एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ को फॉलो करते हैं, वहाँ पे जो वो खेती बाड़ी वो लोग करते हैं। वाइल्ड लाइफ की बात करें, कौन कौन से जानवर रहते हैं, तो लगभग आप बात करोगे इसके अंदर वाइल्ड एनिमल्स रहते हैं, जंगली जानवर रहते हैं, जिसमें से हाथी भी है, एलिफेंट्स भी हैं। एलिफेंट्स के अलावा 304 प्रजातियां हैं बर्ड्स की और 20 प्रजातियां हैं एम्फीबियंस की। एम्फीबियंस जैसे कि हमारे मेंढक वगैरह हो गए। ओके, और जो बासठ स्पीशीज़ हैं वो हैं रेप्टाइल्स के, रेप्टाइल्स छिपकली और सांप हो गए। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग, सिर्फ छिपकली और सांप ही नहीं, और भी इसके अंदर जानवर आएंगे जो भी रेप्टाइल्स होंगे, जो रेंगने वाले जानवर होंगे। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं वल्नरेबिलिटी की। अब जो ये फॉरेस्ट फायर है, यानी कि ये जंगलों में आग लग जाती है, उसके पीछे का क्या-क्या रीज़न है। सबसे पहले तो भाई जो बिजली वगैरह कड़कती है उसकी वजह से भी आग लग जाती है, या फिर कभी टेम्परेचर की वजह से भी, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा खौल जाता है उसकी वजह से भी फॉरेस्ट के अंदर आग लग जाती है। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है मैन मेड फैक्टर, यानी इंसान के थ्रू आग लग जाती है। सबसे बड़ी बात तो पोचिंग के थ्रू। पोचर कौन होते हैं?
अभी मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को पोचर कौन होते हैं। देखो इन, आ, मतलब इंसान ही होते हैं पोचर भी। वो लोग क्या करते हैं, जंगल में जाकर इलीगल आप कह सकते हो जानवरों को पकड़ते हैं या फिर उनको मार देते हैं उनके शरीर से, फिर वो आप कह सकते हो एक तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करते हैं जानवरों से जंगल में जाकर, तो उनको बोलते हैं हम लोग पोचर। पोचर हो गए। ये लोग क्या करते हैं, पोचर पोचर जब जाते हैं ना जंगल में तो थोड़ी सी आग लगा देते हैं, थोड़ी थोड़ी जगह पर आग लगा देते हैं, जिससे कि जो जंगली जानवर हैं उनका ध्यान भटका दिया जाए। और यही जो आग है, जब ये लोग निकल जाते हैं, यही जो आग है वो कहीं ना कहीं बढ़ती भी चली जाती है और उसकी वजह से भी आग लगती हुई दिखाई दे जाती है हम लोगों को। तो ये मैन मेड फैक्टर हुआ। उसके बाद मिटिगेशन स्ट्रेटजीज़ के बारे में बात करें, यानी हम लोग क्या क्या स्ट्रेटजीज़ लेकर चल सकते हैं। तो सबसे पहली बात देखो, हमें क्या करना पड़ेगा, फायर लाइंस को बनाना पड़ेगा, फॉरेस्ट फायर लाइंस को बनाना पड़ेगा। ये क्या होती हैं, देखो दोनों पॉइंट्स के अंदर एक ही चीज़ कॉमन है, वो है फॉरेस्ट फायर लाइन। वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वो क्या है मैं अभी आपको चलो आगे बताता हूँ। पहली बात तो पोचर देख लो, पोचर कौन होता है, पिक्चर में आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो ये देखो ये है पोचर। उसके बाद इस तरीके से ये लोग जानवर को मार लेते हैं, पकड़ लेते हैं और फिर उसके आ, आप कह सकते हो इलीगल ट्रैफिकिंग करते हैं, ठीक है, इधर उधर बेचा खरीदा जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे फॉरेस्ट के अंदर इस तरीके से लाइन खींच दी जाती है, मतलब गड्ढे कर करके यहाँ पे ऐसी लाइन बना दी जाती है कि मान लो इस वाले भाग में आग लग गई, ठीक है, तो इस वाले भाग में आग लग गई तो फिर इस वाले एरिया से वो यहाँ तक यहीं पे ख़त्म हो जाएगी आग, वो यहाँ से यहाँ नहीं पहुँचेगी, ठीक है। इस तरीके से लाइन बना दी जाती है। और अगर ये ना होती तो आप कह सकते हो ये लाइन आग जो है पकड़ती हुई चली जाती, ठीक है, सब जगह पर लग जाती। तो इस तरीके से हम लोग इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, फॉरेस्ट फायर को प्रिवेंट कर सकते हैं by making these forest lines. Okay, आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे आता है second article, article in detail का। इंडिया बांग्लादेश के बायलैटरल मीट के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है हितावड़ा द पीपल्स पेपर का। तो यहाँ पे बेसिकली इस न्यूज़ पे सारे न्यूज़पेपर के अंदर कवर करा गया है वैसे तो, ठीक है, बहुत सारे न्यूज़पेपर के अंदर कवर करा गया है ये आर्टिकल। लेकिन यहाँ पे ये पता है न्यूज़पेपर मैंने क्यों लगाया है, क्योंकि आप लोग कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज ले सको। बाकी टाइम्स ऑफ इंडिया के बारे में आप जानते होंगे, ठीक है, इकोनॉमिक टाइम्स के बारे में जानते होंगे, बाकी सारी न्यूज़पेपर के अंदर इस आर्टिकल को कवर करा गया है। लेकिन जो ये हितावड़ा पीपल्स पेपर है, इसको ये पेपर एक इंग्लिश डेली न्यूज़पेपर है और जो है सेंट्रल पार्ट्स ऑफ इंडिया में देखने को मिलता है। इसको 1911 यानी कि 1911 में लाया गया था हमारे एक फ्रीडम फाइटर के द्वारा, जिनका नाम है गोपाल कृष्णा गोखले, नागपुर के अंदर लाया गया था, ठीक है। तो उसी वजह से थोड़ी सी एक्स्ट्रा नॉलेज मिल जाए, इस वजह से मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है इस न्यूज़पेपर के आर्टिकल का। तो ज़रूरी है कि यार कुछ ना कुछ सीखें ज़रूर, डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ सीखना ज़रूरी है, ठीक है। भले ही आपका पूरा दिन निकल गया हो, रात में आपको टाइम मिला हो, आपने कुछ नहीं सीखा, तो लास्ट में ज़रूर कुछ ना कुछ ज़रूर पढ़ा करो। रोज़ सीखने से कहीं ना कहीं आपकी प्रोग्रेस बढ़ती रहेगी। अब बात करते हैं ये आ, इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशंस के बारे में न्यूज़ के अंदर क्यों है। रिसेंटली क्या हुआ, इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं कौन है, एस जयशंकर प्रसाद, वो विजिट करके आए हैं बांग्लादेश। उसके बाद क्या है, जो मीटिंग होने वाली है अभी हमारे इंडियन प्राइम मिनिस्टर हमारे नरेंद्र मोदी जी विजिट पर जाने वाले हैं मार्च 2021 के अंदर बांग्लादेश में। ओके, तो इस वजह से न्यूज़ के अंदर है। अब आते हैं थोड़ा सा डिटेल के अंदर।
कुछ की पॉइंट्स देखेंगे। बांग्लादेश की साइड से देखेंगे, सबसे पहले देखो प्रॉब्लम्स वगैरह काफ़ी देखने को मिलती भी हैं, लेकिन काफ़ी रिलेशन आप कह सकते हो मेंटेन भी रहते हैं। तो पहली बात तो जो प्रॉब्लम्स हैं इन दोनों नेबरिंग कंट्रीज़ के बीच में, इसको रिजॉल्व करना चाहिए जल्द से जल्द। डिस्कशन करनी चाहिए, बैठकर बातचीत हो, ताकि हम लोग जो आपस की दिक्कतें हैं वो ख़त्म कर दें। जो दोनों के बेनिफिट्स हैं उनको प्रायोरिटी के ऊपर रखना चाहिए कि भाई किसको, इन दोनों को अपने एक दूसरे से क्या फ़ायदा हो रहा है, मतलब इंडिया से बांग्लादेश को क्या फ़ायदा हो सकता है देखना चाहिए, बांग्लादेश से भारत को क्या फ़ायदा हो सकता है, दोनों को मिलकर काम करना चाहिए। ठीक है, अब हम बात करें कोऑपरेशन ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन। कोरोना के टाइम पर दोनों साथ में रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है, आप देख पाओगे वैक्सीनेशन प्रोग्राम भी यहाँ पर जारी करा गया है और बांग्लादेश ने वैक्सीन खरीदी है हमसे। हमारे पास पुणे में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, ये पुणे के अंदर है, याद रखना, और ये दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सीन बनाता है, ये इसके अंदर बहुत कैपेसिटी है, इनफैक्ट यूएसए भी इससे वैक्सीन बनवाता है। तो ये जो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, याद रखना है आपको। और ये जो है आप कह सकते हो बांग्लादेश ने वैक्सीन परचेज करी है इससे, और बांग्लादेश ने 9 मिलियन डोजेज वैक्सीन परचेज करी हैं जो कि मेड इन इंडिया वैक्सीन हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं रिलेशन अच्छे हैं। दूसरे बात बात करें तो मल्टी डायमेंशनल रिलेशन को लेकर चलते हैं, यानी कि अलग अलग एरियाज में भी रिलेशन काफ़ी बढ़िया है इनके। बात करें सिक्योरिटी के पर्पज़ से, trade, transport, connectivity, culture, people to people ties, तो काफ़ी बढ़िया रिलेशन देखने को मिल जाते हैं इन दोनों के बीच में। अब बात करें इंडिया का स्टैंड, तो इंडिया ने कॉन्ग्रेचुलेशन किया है, बधाइयाँ दी हैं बांग्लादेश को। क्यों? क्योंकि बांग्लादेश ने ग्रेजुएशन कर लिया है किस चीज़ से? एलडीसी से, मतलब लीस्ट डेवलप्ड कंट्री। पहले इसे लीस्ट डेवलप्ड कंट्री के लिस्ट में डाल रखा था, मतलब कि यहाँ पर विकास नहीं है इतना, लेकिन अब यहाँ से इस लिस्ट से निकाल दिया गया है, ग्रेजुएट कर दिया गया है। ठीक है, तो बांग्लादेश को आप कह सकते हो लीस्ट डेवलप्ड कंट्री के लिस्ट में डाल रखा था लगभग 1975 से। और बांग्लादेश बना कब था, कौन से साल में बना था, आप लोगों को बताना है नीचे कमेंट सेक्शन में, कौन सा ईयर था जब पाकिस्तान और बांग्लादेश को अलग कर दिया गया था। अब बांग्लादेश के बारे में बात करें तो इसने जो है यहाँ पर आप देख पाओगे आने वाले टाइम पे जो है डेवलपिंग कंट्रीज़ में ये आ सकता है। ठीक है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ में था तो यहाँ से निकाल दिया गया है, अब जो है यहाँ पे अपना डेवलपिंग की तरफ काम करने वाला है, विकास करेंगे, और ऑब्वियस सी बात है आने वाले टाइम पे ये डेवलपिंग कंट्री के अंदर आ जाएगा। उसके बाद बात करते हैं मोर देन स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स। यहाँ पे ये दोनों ही मिलकर आप कह सकते हो लॉन्ग टर्म वाले पार्टनर है, लंबे खिलाड़ी हैं। ठीक है, तो इन दोनों को ज़रूरत भी है कि पीसफुल शांति वगैरह बनाए रखें। ठीक है, तो वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि आप कह सकते हो आज के टाइम पर भारत के साथ जो बाकी सारे नेबर्स हैं उनके साथ रिलेशन हमारे इतने अच्छे हैं नहीं, तो बांग्लादेश है जिससे हम लोग काफ़ी कुछ आप कह सकते हो डील कर सकते हैं, तो इससे रिलेशन मेंटेन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। उसके बाद हम लोगों ने लगातार इंटरेक्शन रखा है, चाहे ये पेंडेमिक चल रहा हो, ये कोविड नाइन्टीन आया, साल 2020 में भी हमने अच्छी खासी बातचीत रखी है बांग्लादेश से। इंडिया और बांग्लादेश के साथ में एक वर्चुअल समिट हुआ था साल 2020 में दिसंबर के टाइम पर। उसके बाद जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर्स हैं और वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके बीच में भी यहाँ पे मीटिंग हुई थी। तो आप कह सकते हो हम लोगों ने लगातार इंटरेक्शन रखा है, बातचीत हमारी जारी है। अब यहाँ पे इन दोनों के बीच में एक प्रॉब्लम आती है, तीस्ता इशू। तीस्ता आप कह सकते हो एक वाटर रिवर है, ठीक है, इस नदी को लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद रहता है और आज का नहीं है, बहुत टाइम पहले का विवाद है, ठीक है। तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर काफ़ी विवाद रहता है। काफ़ी सारी चीज़ें हमने कोशिश करी थी कि इस, इस रिवर के लिए लेकर आ जाएँ, लेकिन लेकर तो आए लेकिन चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसके फ़िलहाल अभी यहाँ पर हाल ही में इसके ऊपर भी मीटिंग करी गई थी, लेकिन अभी कोई सोल्यूशन है नहीं। उसके बाद बात करें डेवलपमेंट ऑफ कनेक्टिविटी, तो इन दोनों का इंडिया का काफ़ी ज़्यादा फोकस है कि वो क्या कर सके, बांग्लादेश से अच्छी खासी कनेक्टिविटी बढ़ा सकें। हम रेल के थ्रू, सॉरी रोड्स के थ्रू, ठीक है, हम लोग अगर कनेक्टिविटी बढ़ा लेंगे तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, ठीक है। क्या होगा कि अगर हम रेल रोड्स के थ्रू कनेक्टिविटी रहेगी तो हम लोग अपना जियो इकोनॉमिक सिनेरियो को भी ग्रो कर सकते हैं, यानी कि ट्रेड वगैरह काफ़ी बढ़िया से हो सकता है। उसके बाद बात करेंगे प्रोग्रेस ऑन ग्राउंड सिचुएशन। आज के टाइम पर कहाँ कहाँ पर ये लोग विकास कर रहे हैं दोनों मिलकर, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो यार इनका एक ट्रायल रन चल रहा है कंटेनर कार्गो का। देखो बांग्लादेश के अंदर एक पोर्ट, एक बंदरगाह है, क्या है, चट्टोग्राम पोर्ट का, और ये अगरतला तक यहाँ पर बना हुआ है। तो फिर ये जो रूट है यहाँ इसके बीच में आप कह सकते हो यहाँ पे कंटेनर कार्गो चलाया गया है, जिससे कि आप कह सकते हो मतलब कि जो शिप वगैरह हैं जहाँ से हम लोग सामान अपना भेज सकते हैं बांग्लादेश के बंदरगाह तक। बांग्लादेश का जो ये बंदरगाह है चत्तोड़गम, सॉरी चत्तोग्राम पोर्ट, वहाँ तक हम लोग भेज सकते हैं सामान, वहाँ से अगरतला मिला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये काफ़ी हद तक ये प्रोग्रेसिंग तरफ बढ़ता हुआ नज़र आता है। सेकेंड जो है यहाँ पर बात करी जा रही है, दो न्यू प्रोटोकॉल रूट्स हैं, यानी कि हम लोग अभी यहाँ पे काम कर रहे हैं कि त्रिपुरा को कनेक्ट करेंगे हम लोग बांग्लादेश से और दो नए जल मार्ग से, वाटर वाटरवेज मतलब जल मार्ग से। उसके बाद हम लोगों ने अभी हाल ही में क्या करा है, दस ब्रॉड गॉज लोकोमोटिव्स दिए हैं, यानी दस इंजन दिए हैं बड़ी लाइन वाले बांग्लादेश को। उसके बाद अभी हम लोग काम कर रहे हैं साथ में मिलकर जॉइंट वेंचर की तरह एनर्जी सेक्टर में। एनर्जी सेक्टर यानी कि coal, natural gas, fossil fuels, इन सबको लेकर हम लोग काम कर रहे हैं, इन दोनों को मिलकर, ठीक है। ये दोनों मिलकर इन चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें थी यहाँ पर। अब आगे हमें फोकस क्या करना है, फोकस वही सारी चीज़ें बताई गई हैं, हम लोग को आगे रिलेशन को मेंटेन करके रखना है, कोऑपरेशन बना के रखना है, कोऑर्डिनेशन करके रखना है। और जो तीस्ता इशू है इसके ऊपर स्टेप उठाना है कि तीस्ता इशू कैसे हम लोग रिजॉल्व कर सकते हैं, इसके ऊपर आपस में बैठकर बातचीत करनी है। उसके बाद आता है आज का हमारा लास्ट आर्टिकल, बात करी गई है राइट टू एजुकेशन के बारे में। द हिंदू से लिया हुआ आर्टिकल है, आप देख पाओगे। हाई कोर्ट ने नोटिस दिया है किसे, स्टेट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को, on right to education act. क्या नोटिस है, चलो हम लोग आगे बात करेंगे। तो क्या बोला गया है, दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला सेंट्रल गवर्नमेंट से कि वो लोग रिस्पॉन्ड करें, यानी किसी लोग को, लोगों ने पिटीशन डाल दिया होगा कि भाई जो राइट टू एजुकेशन है, लोगों के पास उनका अधिकार है, राइट टू एजुकेशन है, एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है। तो जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले लोग हैं, ठीक है, यानी जिनका आप कह सकते हो बैकग्राउंड से आते हैं, उनके पास इतना पैसा है नहीं, पुअर पुअर बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं। तो जो बच्चे इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं उनका, उनके लिए अभी हमारे पास राइट टू एजुकेशन क्या है, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स तक है। तो इसको बढ़ाने की बात करी गई लोगों ने कि भाई इसको बढ़ा दिया जाए सरकार से कि भाई जो राइट टू एजुकेशन है लोगों के पास फंडामेंटल राइट है, इसको बढ़ा दिया जाए, आगे कर दिया जाए, ठीक है। इसमें इन लोगों को क्या मिलेगा, रिजर्वेशन वगैरह मिल जाएगा लोगों के लिए, जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले बच्चे हैं इनको अपना रिजर्वेशन वगैरह मिल जाएगा स्कूल्स के अंदर, ठीक है, जिससे काफ़ी सारा फ़ायदा होता है। तो अब यहाँ पे क्या हो गया, इसी चीज़ को लेकर बात करी गई है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई स्टेप नहीं उठाया है तो उसको लेकर बात बात कर रहा है Delhi high court. Delhi high court कह रहा है कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट से रिस्पॉन्ड करो, जो भी आपने पिटीशन, जो भी लोगों ने पिटीशन डाला है उसके प्रति आप बताओ इसको बढ़ाओगे या नहीं बढ़ाओगे, क्या है, ये सारी चीज़ों को खुल के बताओ। अब अगर हम बात करें, हम अपने पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करने वाले हैं। अगर आप लोगों ने लक्ष्मीकांत पढ़ी होगी तो आप लोगों को क्लियर होगा ये सारी चीज़ें। लक्ष्मीकांत बुक है आप लोगों के पास, तो वहाँ से आप लोग डेफिनेटली पढ़ सकते हो। बात करी गई है हमारे पास संविधान के अंदर क्या क्या प्रोविजन है राइट टू एजुकेशन के। सबसे पहले constitutional provision for right to education के बारे में बात करें तो हमारे संविधान में पार्ट फोर में आर्टिकल 45 एंड आर्टिकल 39 जो है, यहाँ पर 39 सबसेक्शन एफ ऑफ डीपीएसपी ये प्रोविजन देता है कि हाँ हम लोगों के पास एक एजुकेशन होना चाहिए। अब पहला डॉक्यूमेंट लाया गया था राइट टू एजुकेशन के लिए, एक कमेटी रिपोर्ट लाई गई थी, किस क्या थी, रामामूर्ति कमेटी रिपोर्ट साल 1920 के अंदर, ओके। उसके बाद यहाँ पे 1993 में सुप्रीम कोर्ट लैंडमार्क जजमेंट आया था, एक केस हो गया था, कौन सा, Unni Krishna, Unni Krishnan JP versus state of Andhra Pradesh. तो इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट लेकर आया और बोला कि जो एजुकेशन है वो जो है एक फंडामेंटल राइट होना चाहिए, और इसको आप कह सकते हो आर्टिकल 21 से रिलेट कर दिया गया। तो आर्टिकल 21 से अब हमारे पास क्या आ जाएगा, एजुकेशन होगा एक फंडामेंटल राइट, लोगों का ये अधिकार होगा। अब अब उसके बाद क्या हो गया, एक और कमेटी लाई गई, कौन सी, तपस मजुमदार कमेटी, 1999 में इसको सेटअप करा गया, जिसने यहाँ पर आर्टिकल 21 ए को इंसर्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ पे अभी हमारे पास 21 था, अब हमारे पास 21 ए भी आ गया। अब लोगों के पास और ज़्यादा अधिकार आ गए कि हाँ भाई अब तो हमें एजुकेशन कंपलसरी चाहिए ही चाहिए। उसके बाद यहाँ पे eighty six eighty six constitutional amendment आया 2002 के अंदर। 2002 के अंदर हमने थोड़ा सा बदलाव करा, क्या हुआ, जो राइट टू एजुकेशन है उसको फंडामेंटल राइट बना दिया पार्ट थर्ड ऑफ द संविधान में। उसके बाद अगर हम बात करें, इसको इंसर्ट कर दिया आर्टिकल 21 में, ए में, ठीक है। आपको ध्यान रखना है आर्टिकल 21 और 21 ए का काफ़ी ज़्यादा चर्चा है। अब अगर हम बात करें आर्टिकल 21 ए, अब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान देना है। आर्टिकल 21 ए इसको बनाया right to education of a fundamental right for children between six to fourteen years. जिन भी बच्चों की उम्र 6 से 14 साल है उनके पास राइट टू एजुकेशन का पूरा पूरा हक है, उनको एक कंपलसरी एजुकेशन मिलनी ही चाहिए, ये हमारा संविधान बोलता है। फिर उसके बाद आ गया राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, ठीक है। बदलाव होते चले गए, यानी एजुकेशन हम लोग देते चले गए, हम एजुकेशन का जो आप कह सकते हो हक है वो बढ़ाते हुए चले गए। तो उसके बाद ये राइट टू एजुकेशन 2009 जब आया, इसका फीचर क्या क्या है, आप लोग देख पाओगे इसमें प्राइमरी एजुकेशन देने की बात करी गई थी कि हाँ प्राइमरी जो बच्चे हैं उनको एजुकेशन दिया जाएगा, मतलब कि जो स्टार्टिंग की पढ़ाई होती है। एज उनकी छः साल से चौदह साल तक यहाँ पे पढ़ाई करवाया जाएगा उन लोगों को, एक कंपलसरी उन लोगों का आप कह सकते हो पढ़ाई होनी चाहिए। इसके लिए इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए यहाँ पे बताया गया, जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले बच्चे हैं, ठीक है, इनको आप कह सकते हो रिजर्वेशन दे दिया पच्चीस परसेंट तक का। जो स्कूल्स हैं स्कूल के अंदर इनके लिए पच्चीस परसेंट तक का रिजर्वेशन है। या अब यहाँ पर जो बच्चे हैं जो भी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं वो जाकर एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है, कि मतलब स्कूल्स के अंदर पच्चीस परसेंट सीट जो है उनके लिए छोड़ दी गई है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे अब जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वगैरह हैं, जो रूल वगैरह बनाता है एजुकेशन को लेकर, वो दोनों मिलकर बनाते हैं, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। एजुकेशन आता है हमारा कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर। हमारे पास तीन लिस्ट हैं, आप लोगों को मालूम होगा, यूनियन लिस्ट हो गया, स्टेट लिस्ट हो गया, कॉन्करेंट लिस्ट हो गया। तो जो इस कॉन्करेंट लिस्ट है उसमें सेंटर और स्टेट दोनों मिलकर काम करते हैं, ठीक है, दोनों मिलकर रूल्स बनाते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख ही लिया हम लोगों ने छः से चौदह साल के बच्चों के लिए जो है राइट टू एजुकेशन कंपलसरी हो चुका है। अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें बैन कर दी गई हैं, बैन क्या क्या करा गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिजिकल पनिशमेंट कोई नहीं देगा, किसी को मेंटली हैरेस नहीं करा जाएगा, या फिर बच्चा जब एडमिशन करेंगे बच्चों का तो उसका कोई स्क्रीनिंग प्रोसीजर्स वगैरह नहीं होंगे, मतलब कि चेकअप वगैरह कि इस तरीके से कि उसको कोई डिजीज़ तो नहीं है, ये है वो है, ऐसे बहाने मारते हैं ना, इस वजह से बच्चों को जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले बच्चे हैं उनका एडमिशन करवाते नहीं, उनको पीछे छोड़ देते हैं। तो फिर उसी के लिए यहाँ पर ये लाया गया। उसके बाद कोई कैपिटेशन फ़ी, यानी कि आप कह सकते हो इलीगल कोई ट्रांजैक्शन वगैरह करवा रहे हैं स्कूल वाले, तो ये सब भी बैन होता है। प्राइवेट ट्यूशन कोई ले रहा है टीचर तो ये भी बैन है। या फिर जो कोई स्कूल रन कर रहा है उसकी कोई पहचान ही नहीं है, उसके पास कोई लाइसेंस नहीं है, तो वो भी सब बैन होता है। बेसिकली पर्पज़ ये है इसका राइट टू एजुकेशन का कि बच्चा है वो डर से बाहर आ जाए, ठीक है, बच्चे को कोई डर ना हो, कोई टेंशन वगैरह ना हो किस चीज़ को लेकर, एकदम चाइल्ड फ्रेंडली बिहेवियर रहे बच्चे के साथ, ठीक है, जिससे कि काफ़ी कुछ हम लोग आगे जाके गेन कर सकते हैं। नाउ नाउ उसी को लेकर यहाँ पे बात करी गई है, जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले बच्चे हैं अभी तक उन्हें क्लास एट के लिए हमने राइट टू एजुकेशन दे रखा है, तो यहाँ पर लोगों की गुहार यह है कि क्लास नाइन से लेकर यहाँ पे बढ़ा दिया जाए इस एजुकेशन को, ठीक है, क्लास नाइन से लेकर आगे तक कर दिया जाए। तो उसी को लेकर बताया गया है कि क्योंकि यहाँ पर उन लोगों को महंगा पड़ जाता है, ठीक है, बच्चों के लिए फिर क्लास नाइन से फीस और बढ़ जाएगी तो महंगा पड़ जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा कि अब ये लोग क्या कर सकते हैं, एक सेकेंड गाइस, देखो थोड़ा सा वीडियो स्टक हो रहा था, अब क्लियर है। तो इसी की वजह से यहाँ पर इन लोगों ने बोला है आ, सरकार से कि भाई इसको बढ़ा दिया जाए। क्या होगा, अभी तक हम लोग फ्री और कंपलसरी एजुकेशन ले रहे थे, ठीक है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन ले रहे थे, तो अभी कब तक के लिए है वो, क्लास एट तक के लिए। अब इसको बढ़ा देंगे हम लोग, क्लास नाइन से शुरू कर देंगे, क्लास नाइन टू ट्वेल्व तक और कर दिया जाएगा तो काफ़ी बेटर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर यह बताया गया, इस चीज़ के लिए यहाँ पर बात करी गई थी। नाउ अगर हम बात करें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के बारे में, तो reservation for economically weaker section ये कौन से हमारे संविधान में कहाँ पर लिखा हुआ है, तो मतलब कि बच्चों के लिए जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है, जहाँ पर पुअर पुअर बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, उनके लिए हमने रिजर्वेशन रख रखा है, उनके लिए सीट्स को रिजर्व कर रखा है। तो ये सब कहाँ से लाया गया? एक सौ थर्ड वन ज़ीरो थ्री, ठीक है, एक सौ तीन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था। इसके थ्रू इंट्रोड्यूस करा हमने इकोनॉमिक रिजर्वेशन, ठीक है, दस परसेंट कोटा दे दिया हमने जॉब्स के अंदर, एडमिशन्स में, ठीक है, एजुकेशन के अंदर, इंस्टीट्यूट्स के अंदर, कि जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको लिए यहाँ पर इतनी सीट्स खाली रहेंगी। ओके, उसके बाद यहाँ पर ये सारी चीज़ें इंसर्ट कर दी गई आर्टिकल 15 उसके सब सेक्शन सी में, आर्टिकल 16 सब सेक्शन 6 के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये सारी चीज़ों को इंसर्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे बेनिफिट क्या होगा बहुत सारे लोगों को, ऑब्वियस सी बात है ये लोग पीछे जो रह जाते हैं उनको हम लोग थोड़ा सा आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो गाइज़ इसी के साथ हम करते हैं अपना इस वीडियो का समाप्त। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ओके, नाउ मिलेंगे आप लोगों से ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.